चलें दोबारा से देखते हैं, और हम जिस चीज़ पे अब जाने वाले हैं that is called Desmos, Desmos calculator, जो मैंने आपको पहले भी दिखाया था। सो उसमें चेक करते हैं कि हमारे पास एक्स वाई और जी की कौन-कौन सी वैल्यूज़ आ सकती हैं, and then we can have a look. I know कि वो हमारे पास, अ, जो डेस्मोस कैलकुलेटर है it will provide us only X Y, but we can have a look कि हमारे पास किस तरीके से ये वैल्यूज़ आती हैं। तो ये स्क्रीन आपके सामने मैं शेयर कर रहा हूँ, मैं डेस्मोस कैलकुलेटर जो है इसे ओपन करता हूँ और एक्स और वाई की वैल्यूज़ जो हैं उन्हें हम देखते हैं, and then we can move forward कि किस तरीके से हमारे पास वैल्यूज़ आती हैं। तो एक्स प्लस टू वाई, अगर मैं इसको प्लस जी लिखता हूँ, लेट्स सी हमारे पास नाइन, कोई एक, एक इक्वेशन नहीं आई तो ऐड स्लाइडर, हम जी इसके अंदर ऐड कर देते हैं। तो ये जी हमारे पास इसका स्लाइडर आ गया कि आप इसको स्लाइड कर सकते हैं डिफरेंट जगहों पे, ठीक है। सो हमने एक जी को ऐड किया है। सेकेंड इक्वेशन हमारे पास आ जाती है which is two x plus three y plus z is equal to sixteen. तो ये हमने यहाँ पे दूसरी इक्वेशन लिख दी। द थर्ड वन हमारे पास क्या है, let's see, the third one is minus x plus y minus two z is equal to minus one. तो ये हमारे पास तीसरी इक्वेशन होगी, ठीक है। सो अगर आप गौर करें हमारे पास ये प्लेन होता है जो मूव करता रहता है, राइट, ठीक है। सो अगर हम इनका इंटरसेक्शन पॉइंट अब देखें तो ये हमारे पास कुछ डिफरेंट किस्म का इंटरसेक्शन पॉइंट आ रहा है। यहाँ पे z की वैल्यू है हमारे पास, और अगर हम z की वैल्यू के बेस पे देखें तो हर इक्वेशन के अंदर हमारे पास इंटरसेक्शन पॉइंट जो है वो डिफरेंट वे में आ रहा है। अगर z माइनस टेन है तो हमारे पास x क्या होगा, y क्या होगा, इट चेंजेस, ठीक है। So now we can have a look कि हमारे पास x y z की अननोन वैल्यू किस तरीके से आ सकती हैं। बट यूजुअली थ्री डायमेंशन के अंदर ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। से फॉर एग्जांपल अगर आप चेक करें तो ये अगर हम प्ले करें तो ये हमें बताता है कि कहाँ पे z किस तरीके से मूव कर रहा है, और ये z जो है बेसिकली ये प्लेन की फॉर्मेट में अभी चल रहा है। Then I will have a look कि कहाँ पे ये तीनों जो हैं वो स्लाइड करके आपस में एक दूसरे के ऊपर आते हैं, and that's the point in my opinion somehow here, ठीक है। सो अब चेक करते हैं जो आपके पास वैल्यूज आई हैं एक्स वाई और z की, वो कौन कौन सी हैं। ये मेरे पास एक्स और वाई की आ गई है, z की यहाँ पे माइनस टेन है। लेट्स सी जो आपके पास वैल्यू है वो कौन कौन सी हैं, और फिर हम इनको, अ, इस इक्वेशन को दोबारा से रिजॉल्व करके देखते हैं, क्योंकि कुछ लोग यहाँ पे इख्तलाफात कर रहे हैं कि जनाब, अ, हमारे पास जो आंसर है वो गलत आया, ठीक है। सो वो हम चेक कर लेते हैं और फिर हम आगे मूव करते हैं, राइट। चलें दोबारा से हम देखते हैं कि जी किस तरीके से हमने row operations लिखना है और इस इक्वेशन को दोबारा से रिजॉल्व करते हैं, राइट। तो मैं इसी जगह पे इस इक्वेशन को रिजॉल्व करता हूँ, यही जगह पे यहाँ पे हम इसको रिजॉल्व करते हैं, बल्कि बेहतर ये होगा कि इस इक्वेशन को उठा के कहीं पे ले लिया जाए ताकि हमारे पास जगह सेव रहे। डोंट वरी जी, अगर गलत भी है we can have a look, कोई मसला नहीं है, मैथमेटिक्स है, मैथमेटिक्स में अगर गलत भी कोई चीज़ हो जाती है it doesn't make any problem, we can always do it again, ठीक है।
चलें मैं आपको इक्वेशन दोबारा से बता देता हूँ और उस पर हम दोबारा से काम करते हैं। मैंने जो इक्वेशन यहाँ पे यूज़ की है in this thing that is x plus two y plus z, let's see, मैं दोबारा लिखता हूँ, x plus two y plus z is equal to nine, two x plus three y plus z is equal to sixteen, और फिर हमारे पास आता है minus x plus y minus two z is equal to minus one. ये मेरे पास इक्वेशन है। अब देखते हैं, no don't worry, don't worry, हम इसको रिजॉल्व करते हैं, टेंशन ना लें। यहाँ पे वन था, ये मैंने वैसे ही लिख दिया, टू आया वो वैसे लिख दिया, माइनस एक्स आया वो माइनस वन मैंने लिख दिया, टू थ्री वैसे के वैसे आ गया, वन यहाँ पे आ गया, फिर यहाँ पे वन, यहाँ पे भी वन, दूसरे का भी, तीसरे का माइनस टू आ गया, नौ सोलह और माइनस वन यहाँ पे भी आ गया। ठीक है, अब हम चेक करते हैं कि ये हमारे पास किस तरीके से आंसर देते हैं, राइट। पहला ऑपरेशन आप कौन सा करना चाहते हैं? हम कोई भी ऑपरेशन इस पे कर सकते हैं, आप बताएं आप कौन सा ऑपरेशन करना चाहते हैं पहले पे, पहले वाले पे। जी हम ये कर लेते हैं, हम रो टू को मल्टीप्लाइड बाय टू करते हैं, ठीक है, और अगला ऑपरेशन इसमें हम ये कर सकते हैं, मल्टीप्लाइड बाय टू करने के बाद इसको, बल्कि इस तरीके से नहीं करते, रो टू से माइनस टू करते हैं and then multiplied by row one कर लेते हैं। ठीक है, थोड़ा कम्प्लेक्स ऑपरेशन लगा के देखते हैं ताकि हमारे पास जो आंसर है वो बिल्कुल आ जाए। Row two minus two then multiplied by row one, जो हमारे पास इसका आंसर आएगा इस ऑपरेशन का वो मैं यहाँ पे लिखता हूँ अब। ठीक है, लेट्स सी हमने क्या किया, हमने वन टू वन एंड नाइन वैसे लिख लिया। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, टू माइनस टू, ठीक है, टू माइनस टू हमारे पास क्या होगा, जीरो, डिवाइड मल्टीप्लाइड बाय वन हमारे पास जीरो आ जाएगा। फिर हमारे पास आता है three minus two, three minus two कितना होगा जी, थ्री माइनस टू, रो टू का वो वाला एलिमेंट, और फिर हम करेंगे थ्री माइनस टू, तो यहाँ पे हम कर सकते हैं three minus two which is, मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, three minus two is equal to one, और इसको फिर रो वन के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है, टू वन ज़ार टू आ जाएगा हमारे पास, राइट, ऐसे ही है या नहीं? समझ आई बात की? सो हमने पूरी रो टू के से माइनस टू निकाल के उसके साथ इस तरीके से ऑपरेशन कर लिया। अब यहाँ पे हमारे पास आएगा वन माइनस टू, ये हमारे पास आ जाता है माइनस वन, और इसको मल्टीप्लाई करते हैं वन के साथ, ये माइनस वन ही रहेगा, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, सिक्सटीन माइनस टू, ये आ जाएगा फोर्टीन। फोर्टीन को नाइन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आंसर जो है वो अच्छा खासा हैवी आ जाएगा। So you can actually write down it here. So एक तो ये तरीकाकार है जो मैं आपको पहले भी बता के हटाऊँ कि you can actually do a lot of things in row operations के अंदर। जो आप लोग कह रहे हैं कि इसका तरीकाकार होना चाहिए वो ये भी हो सकता है कि आप इसमें से माइनस दो कर दें। मैं उस ऑपरेशन को यहाँ पे लिख देता हूँ जस्ट टू शो यू कि ऑपरेशन आप कोई भी करें एट द एंड आपके पास आंसर सही आना चाहिए। सो वन टू वन नाइन, मैं यहाँ से अब माइनस टू कर रहा हूँ तो two minus two is equal to zero, three minus two हमारे पास वन आ जाता है, एंड देन यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, one minus two minus one, sixteen minus two हमारे पास आ जाएगा fourteen, and then we can write down minus one, one and minus two, और यहाँ पे माइनस वन आ जाएगा। So it's up to you guys. Simply आपने क्या करना है, मैं आपको सिर्फ लुबे लुबाब बता देता हूँ, वो ये है कि आपने अपर ट्राई एंगल जो है, ये इस पूरे मैट्रिक्स की अपर ट्राई एंगल, इसको आपने फिल रखना है, ये वाली चीज़ें ज़ीरो करनी है। यार वो कैसे भी कर लो, ऐड करके कर लो, मल्टीप्लाई करके कर लो, ठीक है, डिवाइड करके कर लो, and there are many other operations, किसी भी तरीके से करो, but you have to do that, convert that into upper triangular matrix, that's the main aim. किसी तरीके से भी आपने करना है आप कर लें, डोंट वरी। तो अगर आपको लगता है कि, अ, पिछले लेक्चर के अंदर आंसर मेरा गलत आया, so you can try this operation by yourself. मैंने आपको थ्योरी बता दी है कि किस तरीके से अपर ट्रायंगुलर मेथड जो है वो काम करता है, ठीक है। सो इस पर मैं ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करने वाला क्योंकि आपको पहले से पता है और ये आपकी असाइनमेंट थी, but I was just, uh, teaching in the class, so maybe मैंने कोई उसमें से गलती की हो अनइंटेंशनली, मुझे नहीं समझ आई कि कौन सी गलती की है, but I don't want to waste the time on that. जो मैंने आपको चीज़ बताई है कि जब आप Gaussian elimination method देखते हैं तो पहले आप लोअर ट्रायंगल में, सॉरी अपर ट्रायंगल में उसे कन्वर्ट करें, समथिंग लाइक दिस। फिर आप क्या करें, आप उसमें इक्वेशंस को रिजॉल्व करें, इक्वेशन को ऑगमेंटेड इक्वेशन को रिजॉल्व करने के बाद आपके पास z की वैल्यू आएगी, उसको बैक सब्सटीट्यूट करते हैं, सिंपल इज दैट। ओके जी।